अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, हमें अपना प्यार दिखाते रहें। मेरा नाम है साबिर सुल्तान।
जी मेरा नाम है बाबर सुल्तान।
और मेरा नाम है सादिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हाजिर एक नई और एक्साइटिंग वीडियो के साथ। Israel strike in Syria, why is Jolani silent? हाँ, बोले कैसे, उन्हीं का ही तो लाया हुआ है। चलिए खैर देखते हैं जी ये मुजाहिद क्यों नहीं बोल रहा, क्यों साइलेंट और खामोश है। मेजर साहब का वीडियो है, फिर उस पर करते हैं अपना रिएक्ट। हमारे रिव्यूज़ जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलें। चलिए फिर शुरू करते हैं।
हाँ प्रोड्यूसर चाय पी लो, ठंडी हो जाएगी वरना। क्या कॉफी पी रहे हो, क्या पी रहे हो?
Coffee coffee
coffee P रहे हो, चाय जैसी लग रही तुम्हारी कॉफी।
मनोज की कृपा है सर।
कृपालु है मनोज, आशीर्वाद देता रहता बीच बीच में।
हम्म। जी।
हाँ, क्या करोगे आज प्रोड्यूसर, किस पे बात करोगे?
आज मैं सीरिया पे फिर बात करूंगा सर, क्योंकि लोग कमेंट्स भी कर रहे हैं कि सीरिया पे और भी बातचीत आपको करनी चाहिए, तो मैं उसी पे स्टिक होऊंगा। और मेरा सबसे एक बड़ी चीज है कि सर इसराइल ने ऑपरेशन लॉन्च किया बशान एरो।
हाँ।
48 घंटे में करीब उनपे 480 या उससे ज्यादा, लगभग 500 कहते हैं, स्ट्राइक्स की हैं सर। उनके नेवल फ्लीट्स बर्बाद कर दिए, उनके आर्म्स डिपो बर्बाद कर दिए, उनके ऑर्डिनेंस के पूरे वो डिपो बर्बाद कर दिए सर। ये कर क्यों रहा इजराइल अचानक से?
देखो, इसके लिए ना जब भी, और जो हमारे दर्शक हैं मैं उनको भी एक बात बताता चलूं, जब भी जियोपॉलिटिक्स में कभी भी कंफ्यूजन हो, क्योंकि जियोपॉलिटिक्स बहुत ही इंट्रिकेट चीज है, हम भी दस बार पढ़ते हैं, कोई कोई चीज तो दस पंद्रह बार पढ़ते हैं, बैठते हैं किसी सीनियर से, कोई हमारे आर्मी के सीनियर हैं, बहुत सीनियर, कोई जनरल साहब हैं, उनको फोन करके कि सर ये बात हमें समझ में नहीं आ रही, can you please help me, तो कहते हैं अच्छा बेटा देखो इसका ये ये, ये, तो तब जाके देखो हर चीज, और वो भी अपने सीनियर से बात करते होंगे जो उनके सीनियर हैं, तब knowledge flows like that, knowledge is top top to bottom.
जी। जी। जी।
तो इसमें ना समझना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है जियोपॉलिटिक्स, और जब भी फंसो, जब भी फंसो तो मैप देखो,
जी। हम्म, ओके,
नक्शा देखो, मैप देखो। जब भी जियोपॉलिटिक्स में फंसो तो नक्शा देखो, धीरे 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 सब क्लियर होता चला जाएगा। अब अगर आप नक्शा देखेंगे और वहां पे देखेंगे सीरिया और वहां पे देखेंगे गोलान हाइट्स, तो आपको क्या दिख रहा है?
जी। जी।
आपको यह दिख रहा है कि गोलान हाइट्स एक ऐसी जगह है जिससे कि उसका नाम गोलान हाइट्स है, यानी कि एक हाइट पे है वो, क्लियर, हाइट पे है, यानी कि गोलान हाइट्स पे खड़े होकर आप सब कुछ देख सकते हैं।
जी। देख सकते हैं।
अब आप ये बोलेंगे साहब कि रडार का जमाना है, सैटेलाइट का जमाना है, वो तो घर बैठे बैठे देख सकते हैं। ऐसा नहीं होता।
हम्म, सही बात।
जब बैटल होती है ना, तब आपको विजिबल लाइन ऑफ साइट पे देखना पड़ता है कि वहां से टैंक आ रहा है, ये करो। Radar is very helpful, satellites are very very helpful, AI is very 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 helpful. एक और वेरी लगा दिया मैंने एआई में।
जी।
लेकिन जो ह्यूमन फैक्टर है that can not be negated. और जो हाइट होल्ड कर रहा है वो बॉस है, जो हाइट होल्ड कर रहा है वो बॉस है।
जी।
इजराइल गया। अब आपका यह सवाल है कि इजराइल ने पूरा कुछ बर्बाद क्यों कर दिया? इजराइल ने उसी कारण से बर्बाद कर दिया जिस कारण से अफगानिस्तान में अमेरिका ने बर्बाद नहीं किया था।
Very interesting sir.
Yes, देखो आपको यह बात पता है कि जब ये अमेरिकन्स अफगानिस्तान छोड़कर आए तो ऐसे आए जैसे कि भैया भागते भूत की लंगोटी, कुछ भी पकड़ लो, भागो भागो भागो, पर वो था नहीं।
जी। हम्म।
वो अमेरिका का एक बहुत बड़ा छलावा था। हां, अमेरिका की उससे बेइज्जती हुई, लेकिन ऐसा तो नहीं था कि उनके और तालिबान के बीच में लड़ाई थी, ऐसा नहीं था।
हाँ, तालिबान ने उनको अटैक भी नहीं किया था।
आ, तालिबान ने अटैक भी नहीं करा उनको।
हम्म।
बात यह है कि दोहा अकॉर्ड्स, देखिए आपको गेम समझना है, जो लोग सोचते हैं और जो होता है उसमें जमीन आसमान का फर्क है।
जी।
मैंने बोला ना, अक्सर जब मैं फंस जाता हूं मैं अपने सीनियर्स को कॉल करता हूं। क्यों कॉल करता हूं? जो मेरे आर्मी के सीनियर्स हैं, मुझसे काफी जो सर्विस में and वो generals and all that who are also retired now, I call them for guidance. Why do I call them for guidance? क्योंकि हर चीज मेरे समझ में नहीं आएगी ना। अब देखो इसमें इशू क्या है, मैं बताता हूं आपको।
सही बात।
इशू यह होता है कि अमेरिका निकलता है अफगानिस्तान से दोहा अकॉर्ड साइन करके।
हम्म।
दोहा अकॉर्ड जाहिर सी बात है दोहा में हुए, Doha is the capital of Qatar, वहां पे बैठे।
ji ji. Qatar, हाँ जी।
दोहा में क्या है? दोहा में तालिबान का ऑफिस है, सबका ही ऑफिस है, हमास का, लेकिन हम इस वक्त तालिबान की बात कर रहे हैं।
सबका ही ऑफिस है। जी।
दोहा में तालिबान का ऑफिस है। अमेरिकन जाते हैं और तालिबान के साथ एक डील साइन करते हैं। उस डील का नाम होता है दोहा अकॉर्ड। और उस डील में ये कह देते हैं कि साहब ठीक है, हम लोग निकल जाएंगे, तुम लोग आ जाना।
ठीक है।
उसमें और भी कई चीजें हैं, मैं, मैं मोटा मोटी समझा रहा हूं because I have to go back to Syria.
हाँ, मतलब ये बेसिक, ये मेन है।
अब मैं अफगानिस्तान में लग जाऊंगा तो पूरा यहीं पे खत्म हो जाएगा पहले सवाल में। अमेरिका जाता है, अमेरिका दुनिया को ऐसे दर्शाता है कि चप्पल छोड़ के भागा, लेकिन यह सच नहीं है। अमेरिका वहां पे 80 से लेकर 85 अरब डॉलर के हथियार छोड़कर जाता है।
छोड़ के जाता है।
क्यों?
बहुत खतरनाक।
एक बात बताओ, एक बात बताओ, कहते हैं कि वहां पे हजारों लाखों उसने राइफल्स छोड़ दी, हजारों लाखों राइफल छोड़ दी। यार एक बात बताओ मुझे, एक सिपाही रहता है उसके जिम्मे एक हथियार रहता है ना,
हम्म।
एक सिपाही के जिम्मे एक हथियार, एक साइड आर्म उसको पिस्टल भी दे दो, चलो दे दिया आपने, ठीक है।
हम्म।
जो रॉकेट लॉन्चर रखेगा उसके पास एक छोटा साइड आर्म होगा, उसका जो नंबर टू होगा उसके पास प्रॉपर एम फोर या कोई और वेपन होगा, ठीक है।
हम्म। यही होगा।
ऐसा तो नहीं कि एक बंदा पांच राइफल रख रहा है अपने साथ या दस राइफल रख रहा है अपने साथ, फिल्म थोड़ा ना है ये।
सही बात है,
जितने अमेरिकन वहां पे नहीं थे, जितने अमेरिकी वहां पे नहीं थे, उससे दस पंद्रह बीस गुना ज्यादा हथियार अफगानिस्तान में छोड़ने का क्या मतलब है? एक मिनट, आपने क्यों छोड़ा?
सही बात है।
आपने वहां पे ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स छोड़ दिए। क्यों छोड़े भाई आपने ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स? जबकि जब आपके बंदे गए तो आपके बंदे जब वहां से निकले, कुछ तो डायरेक्ट गए, कुछ पाकिस्तान के थ्रू गए, और वहां पे चार पांच दिन पाकिस्तान के फाइव स्टार होटल बुक करवाए जहां पे वो लोग रहे, अमेरिकन ट्रूप्स रहे वहां पे पाकिस्तान में, ठीक है।
जी जी
एक बात सोचो आप, अमेरिकन्स और पाकिस्तान बगल में है, अगर अमेरिकन्स खुद जाके रह सकते थे तो पाकिस्तान के हेली, हेली, हेलीपैड्स में या एयरपोर्ट्स पे अपने हेलीकॉप्टर लैंड नहीं कर सकते थे।
कर सकते थे।
जब अमेरिकन्स पाकिस्तान के फाइव स्टार होटल्स में रहे हैं निकलते वक्त वहां से, तो ऊपर हवाई जहाज, चिनूक हेलीकॉप्टर्स ये सब उड़े हैं अमेरिकन्स के पाकिस्तानी एयर स्पेस पे।
हम्म। उनको सिक्योरिटी और उसकी।
उनको सिक्योरिटी या जो भी सर्विलेंस है, जो भी surveillance is Chinook is not, Chinook is essentially for troop carrying and logistics, but anyway उड़े हैं। मेरा यह सवाल है कि अमेरिकन्स क्यों छोड़कर गए? अमेरिकन्स इसलिए छोड़कर गए कि आगे भी वहां पे एरिया डिस्टेबलाइज रहे, और क्योंकि अमेरिकन्स ने जो डील साइन करी वो इतनी पसंद नहीं आई, लेकिन उन्होंने मजबूरी में साइन कर दी। उन्होंने इतने हथियार वहां पे छोड़ दिए, इतने हथियार वहां पे छोड़ दिए अमेरिकन्स ने कि इतना कलेश हो जाए, इतना हालत खराब वहां पे हो जाए कि एरिया जो है वो अनसेटल्ड रहे और पाकिस्तान के ऊपर हमले होते रहे जो कि अब हो रहे हैं।
हम्म। एक चीज मेरा सवाल है सर यार।
सुनो, अभी रुक जाओ। और यही कारण है कि इजराइल वहां पे बम मार रहा है, क्योंकि इजराइल नहीं चाहता कि वहां पे कोई हथियार हो जो कलेश करें। ऑपोजिट है, लॉजिक वही है। अमेरिका ने इसलिए हथियार छोड़े अफगानिस्तान में कि वहां पे कलेश हो, और इजराइल जो एक एक करके उसकी नेवी, उसके एयरफोर्स, उसके एमुनिशन डंप उड़ा रहा है, इसलिए कि आगे कलेश ना हो, because America तो अफगानिस्तान से बहुत दूर है बॉस, बहुत दूर है अमेरिका।
हम्म। लेकिन सीरिया तो पड़ोस।
सीरिया लगा हुआ है बिल्कुल, और Syria is the staging, staging point for the Hezbollah.
हम्म। हाँ।
Hezbollah का स्टेजिंग पॉइंट क्या है? सीरिया है। ईरान से इराक, इराक से सीरिया, सीरिया से अंदर ठप।
एक सवाल है सर मेरा, मैं आपको थोड़ा सा तालिबान वाले इलाके में लेके जा रहा हूँ सर दोबारा। दोहा अकॉर्ड अगर मैं गलत नहीं हूँ तो डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे साइन हुआ, और ये जो यूएस के ट्रूप्स निकले हैं ये जो बाइडेन के टाइम पे निकले हैं, क्या यूएस की पॉलिटिक्स भी इसमें इन्वॉल्व थी इन दोनों चीजों में?
हाँ हाँ बिल्कुल। देखो, जो बाइडेन जो है ना, he is not a very strong guy, और जो बाइडेन कभी प्रेसिडेंट था ही नहीं।
हाँ, ये तो, ये तो मैं सर इसमें मुझे कोई आश्चर्य भी नहीं है।
जो बाइडेन ने शपथ ली थी, लेकिन जो बाइडेन ने कभी कुछ करा नहीं।
करता धरता ओबामा है, रिटायर हो गया ओबामा, घर पे बैठा है वॉशिंगटन डीसी पे, वहां से उसके दो मोहरे, कौन से दो मोहरे?
एक हैरिस और एक बाइडेन।
एक कमला हैरिस और दूसरा जो बाइडन। और जो बाइडन व्हाइट हाउस के अंदर रहने के बावजूद, राष्ट्रपति की कुर्सी पर बैठने के बावजूद, वो कभी राष्ट्रपति था नहीं। राष्ट्रपति हर समय, आज की तारीख में भी, इवन टुडे, जो राष्ट्रपति अमेरिका का, वो आप मान के चलो बराक ओबामा है, क्योंकि करता धरता हुआ है।
हम्म।
जो बाइडन तो भूल जाता है, आपको हाथ मिला के यहां पे देखता रहेगा, फिर दीवार की ओर देखता रहेगा, वो देख रहा है दीवार, देख रहा है, पता नहीं इसको क्या नजर आ रहा है दीवार में। तो इन्होंने ऐसे प्यादे लगाए। बराक ओबामा ने बोला कि मेरे बाद एक ऐसा बंदा आना चाहिए कमजोर, जो मेरे कंट्रोल पे हो, तो उसने जो बाइडन को लगवाया। जो बाइडन जब जा रहा था उसने बोला कि मेरे बाद ऐसे कमजोर आए जिसको मैं कंट्रोल, उसने कमला हैरिस को लगाया। सबने अपने से कमजोर बंदे को लगाया। जो आप बात कर रहे हो दोहा अकॉर्ड्स की और एग्जिट की, इसने पूरे जगह
जी। क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है सर कि ट्रंप का कुछ और प्लान था, इन्होंने उस प्लान को मिट्टी पलीत किया।
ट्रंप का नहीं, देखो ट्रंप का प्लान ये था कि हम लोग वहां से एग्जिट करेंगे, क्योंकि इसीलिए ट्रंप ने आ, वो अकॉर्ड भी साइन करवाए थे उसने, एब्राहम अकॉर्ड्स।
अब्राहमिक अकॉर्ड्स, हाँ।
ट्रंप, क्योंकि ट्रंप ये कहता है कि यार आपने टू ट्रिलियन, दो खरब डॉलर आपने खर्च कर दिए बीस साल में अफगानिस्तान में, टू ट्रिलियन डॉलर्स आपने खर्च करे, राइट?
हम्म। Right sir.
क्या हासिल हुआ आपको? आपने तालिबान से लिया अफगानिस्तान, बीस साल के बाद आपने तालिबान को दे दिया, ठीक है, अपने बंदे मरवा दिए, दो ट्रिलियन डॉलर खर्च कर दिए। ट्रंप एक बिजनेसमैन है, ट्रंप कहता है यार इसका फायदा किसको हुआ? जो हथियार बनाने वाली कंपनीज है उनको फायदा हुआ, अमेरिकन तो मर गए, आपने एक लड़ाई लड़ी जिसका कोई अंत नहीं है।
बस।
तो ट्रंप का यह कहना है कि दो ट्रिलियन डॉलर से अमेरिका का कितना भला हो जाता, आपके स्कूल्स बन जाते, आपके नए नए एयरपोर्ट्स बन जाते, पुराने वालों को तोड़ के नए वाले बन जाते, सड़कें बन जाती, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो जाता है अमेरिका का। दो ट्रिलियन डॉलर, और वो दो ट्रिलियन डॉलर क्या है? वो लोन है आपके ऊपर भाई, वो लोन है आपके ऊपर।
हम्म।
तो आप जो कर रहे हो, is it really required? आप दूर दूर जाके लड़ते हो। ओसामा बिन लादेन अगर छुपा था, राइट, आप ओसामा बिन लादेन को आप वहां पे अपनी स्पेशल फोर्सेस को एक्टिवेट करते, आप तजाकिस्तान में तजाकिस्तान से बात करते, वहां पे एयर बेसेस लेते, पाकिस्तान से आप स्ट्राइक्स करते, एक ऊपर तजाकिस्तान हो गया, इधर पाकिस्तान हो गया, ये ये वखान कॉरिडोर है बीच में, ये अफगानिस्तान है। आपको जो करना था करते, अपने हार्डकोर इंटेलिजेंस के एसेट वहां पे लगाते, पूरा सीआईए को एक्टिव करके, और आपको जिस दिन पता लगता कि ओसामा बिन लादेन यहां पे, उसको ठोक देते। देखो ना, बात यह है कि आपने बोला कि हम अलकायदा को खत्म कर देंगे, राइट? वो तो नाम है ना यार, अलकायदा एक नाम है ना। आपने अलकायदा को खत्म कर दिया, आज भी अलकायदा जिंदा है,
हाँ, थॉट्स में तो
और इस्लामिक स्टेट आपने और पैदा कर दिया इराक के अंदर घुस के। फिर
मुस्लिम ब्रदरहुड खत्म हुआ तो फिर हमास और पचास चीजें आ गई सर।
मुस्लिम ब्रदरहुड कभी खत्म नहीं होगा।
वही मतलब मेरा वही है कि फिर नए तरह पे नया लिपा पोती किया आपने, अलकायदा बोला इधर।
मुस्लिम ब्रदरहुड एक दूसरा चूरन है बॉस।
हम्म।
हमास वमास तो छोटे छोटे बच्चे हैं। मुस्लिम ब्रदरहुड जो है ना, वो जिसको कहते हैं ना सांप का फन, ये छोटे छोटे सपोले हैं Hezbollah, Hamas.
हम्म। हम्म।
Muslim Brotherhood Egypt में बनी थी मुस्लिम ब्रदरहुड, एक मिलिटेंट इस्लामिज्म के बारे में बात करती है जहां पे हर बंदा जिहाद लड़ेगा।
हम्म।
उसकी एक अपनी फिलॉसफी और उससे बहुत लोग अग्री करते हैं। तो it's a very danger.
उसी से तो ये सब निकले हैं सर, मेरा ये कहना है, और वही विचारधारा लेके चल रहे हैं, तो अब आप आइडियोलॉजी को तो नहीं खत्म कर सकते।
हाँ हाँ बिल्कुल देख ले। नहीं बिल्कुल बिल्कुल प्रोड्यूसर तुम ठीक कह रहे आइडियोलॉजी को नहीं, I agree with you, I agree with you.
वही चीज है सर। एक और चीज सर कि नेतन्याहू, कॉफी तो पी रहा हूँ सर।
तुम कॉफी पी लो, ठंडी हो जाएगी प्रोड्यूसर।
एक मुझे यूनिक चीज लगी, नेतन्याहू अटैक कर रहा है सीरिया में, लगातार मार रहा है बम, लेकिन उसने सीरिया के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाया एक धमकी के साथ।
हाँ हाँ, हम्म,
बोला हम रिश्ते अच्छे चाहते हैं, लेकिन अगर हमको कुछ हुआ तो फिर ठीक नहीं होगा सीरिया के लिए।
आपने एक बात नोट करी है?
जी।
अब पता नहीं लोगों ने बात नोट करी कि नहीं करी। जो जुलानी है उसके लोग हर जगह आ गए।
हम्म।
इजराइल सीरिया के अंदर घुस गया, घुस गया।
हम्म।
इजराइल दमश्क के, डमस्कस के 25 किलोमीटर पीछे है।
हाँ।
इजराइल के टैंक वहां पे पहुंच गए, 25 किलोमीटर आगे, 20 किलोमीटर आगे डमस्कस है।
हम्म।
पूरे डमस्कस उसके इर्द गिर्द जोलानी के फाइटर्स हैं। जोलानी के किसी फाइटर ने किसी इजरायली सोल्जर के ऊपर गोली चलाई?
कुछ नहीं।
क्यों हबीबी, सोचो। आप तो यहूदी को मारना चाहते हैं, आपकी तो ट्रेनिंग अलकायदा की है, फिर आपने यहूदी के ऊपर गोली क्यों नहीं चलाई? वो तो आपके मुल्क के अंदर घुस गया और 25 किलोमीटर दूर या 20 किलोमीटर दूर आपके कैपिटल डेमस्कस के बाहर खड़ा है अपने टैंक लेके, लेकिन तुम उसको अटैक नहीं करती। क्यों नहीं करती अटैक? भाई साहब बहुत बड़ा चेस का गेम हुआ है और ये जाहिल के बच्चे जो खुशी मना रहे हैं कि असाद असाद तो था ही खैर जानवर, उसको आज नहीं तो कल नहीं तो परसों निपटना ही था, तो अच्छा हुआ वो निपट गया।
हम्म।
लेकिन अगर वो पुष्पा कहता ना फायर नहीं वाइल्ड फायर, पुष्पा टू में है ना डायलॉग, मैं देखी नहीं मैंने, मैं इंटरनेट पे देखता हूं मैं, मैं फायर नहीं वाइल्ड फायर।
हम्म। ना, मैंने भी नहीं देखा, मुझे पता नहीं। हाँ।
तो भैया वही चक्कर है कि वो फायर था, ये जो आया ये वाइल्ड फायर है, ये पुष्पा टू है, ये ये और खतरनाक है, ये जबरदस्त खतरनाक है। और ये वहां पे जिस तरीके से लोग, वहां पे लोगों को मारा जा रहा है, वहां पे जिस प्रकार से एग्जीक्यूशंस हो रहे हैं, ठाक ठाक खोपड़ी के पीछे गोली देकर टट टट टट, इतने सारे वीडियोस आ रहे हैं और खुद वीडियोस डाल रहे हैं लोग। तो अब ये कह रहे हैं कि तुम बशार अल असद के साथ थे, बशार अल असद के तुम साथ थे, साथ तो होंगे, पचास पचपन साल से उसकी फैमिली की डिक्टेटरशिप है वहां पे।
जी।
भैया अगर आप उसके साथ नहीं हो तो आपको मार देगा वो।
पॉइंट है।
कौन जाना चाहता है जेल? तो लोग कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, हाँ मालिक क्या करना है बताओ।
भाई कश्मीर में तो यही होता है, कुछ लोग जो हैं इंटीरियर्स में, अब तो नहीं होता ऐसा, एक जमाने में होता था कुछ लोग सपोर्ट करते थे आतंकवादियों को, राइट, कुछ लोग मजबूरी में करते थे उनको सपोर्ट।
जी।
आतंकवादी कहता था हम तुम्हारे घर में रहेंगे पांच दिन, खाना लाओ,
मजबूरी।
मजबूरी है, वरना खोपड़ी पे ए के फोर्टी सेवन रखता, बोलता खाना लाओ, क्या करोगे आप, मना कर दोगे उसको? तो फिर तो ये हो रहा है। पर ये सोचना कि हबीबी वो गोली क्यों नहीं चलाती यहूदी पे।
मतलब इस जो ये पूरा चेस का गेम सेट हुआ है सर, इसमें एक बड़ा और मजबूत प्यादा इसराइल का भी है।
देखो सबसे बड़ा जो कलेश की जड़ है मैं आपको बताता हूं,
हम्म
और मुझे सुन के भी अच्छा नहीं लगा। देखो यार बात यह है ना कि कम से कम अगर कोई बंदा हमारे खिलाफ भी हो, लेकिन अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए अगर वो लॉयल हो ना, तो चाहे आप उससे नफरत भी करो, आप उसकी रिस्पेक्ट जरूर करोगे,
हम्म पॉइंट।
है ना?
हम्म
आप उसकी रिस्पेक्ट करोगे कि चलो कैसा भी है यार, कैसा भी है। आज की तारीख में हम लोग, मैं सनातनियों की बात कर रहा हूं, हिंदुओं की बात कर रहा हूं, जब हम लोग विभीषण को बुरा मानते हैं ना कि विभीषण यानी कि गद्दार मानते हैं ना, जबकि विभीषण ने प्रभु श्री राम की मदद करी थी, उनकी वजह से प्रभु श्री राम जीते, नाभि में तीर मारी है प्रभु, है ना।
पॉइंट। हम्म हम्म हम्म
लेकिन आज भी विभीषण, जबकि विभीषण की मदद के बिना उनका जीतना बहुत मुश्किल था, ठीक है ना।
हाँ जी सही बात।
मैं ये नहीं कह रहा असंभव, क्योंकि वो तो भगवान है, ये नहीं होता तो कोई और रास्ता खुलता, लेकिन उनका जीतना मुश्किल था।
हाँ जी
तो विभीषण जो था वो सत्य की राह पे चला। विभीषण जो था उसने एक्चुअली प्रभु श्री राम की मदद करी। You believe so?
एकदम सर।
आज की तारीख में भी विभीषण को बुरा क्यों मानते हैं, जबकि उसने तो प्रभु की मदद करी? क्योंकि विभीषण चाहे रावण कितना भी बुरा हो, उसने सीता मां को हरा हो, उसने अत्याचार करा हो, ठीक है, जो भी है, आप अपने भाई के साथ खड़े रहो, आप अपने भाई के साथ मर जाओ लड़ते लड़ते,
हम्म जो कि कुंभकर्ण ने किया,
जो कि कुंभकर्ण ने करा। लेकिन आप गद कुंभकर्ण को ठीक है कोई अच्छा ना माने ना बुरा ना माने, कुंभकर्ण कुंभकर्ण बन गया च्यवनप्राश जैसा, खाओगे तो फायदा होगा, नहीं खाओगे तो कम से कम नुकसान तो नहीं होगा, या खाओगे तो नुकसान तो नहीं होगा।
नुकसान तो नहीं।
वो न्यूट्रल गियर में चला गया कुंभकर्ण।
जी।
गालियां पड़ती हैं विभीषण को, क्यों पड़ती हैं? जब भी आपको गद्दारी करता क्या लोग कहते हैं विभीषण है। यहां इस स्टोरी में जिसने गद्दारी करी है वो एर्दोगन। वो बहुत अपने पर्सनल गेन के लिए, वो इस्लाम का इस्तेमाल करता है अपने पर्सनल गेन के लिए।
हम्म
उसने कितने गेम खेले, उसने पर्सनल गेन के लिए अमेरिका के साथ हाथ मिलाया, पर्सनल गेम गेन के लिए उसने मिलाया हाथ किससे? इसराइल से हाथ मिलाया।
इसराइल साथ में पर्सनल गेन के लिए फर, मैं इसी में एक चीज और सर, कश्मीर कश्मीर भी चिल्ला रहा था वो काफी टाइम तक।
हाँ, ऊपर के हम रिकॉग्नाइज नहीं करते। हम्म, हम्म।
इस बार यूएन में गया, उसने नहीं बोला।
नहीं बोलेगा वो।
पाकिस्तानियों को बहुत धक्का लगा इस चीज का।
पाकिस्तानी गधे हैं, पाकिस्तानी जज्बाती लोग हैं, और जज्बाती लोगों की मैं इज्जत नहीं करता, क्योंकि जज्बाती लोग बाय डेफिनेशन गधे होते हैं।
हम्म
ठीक है, पाकिस्तानी कौम जो है लो आईक्यू की कौम है। ये इसने एर, वो एर्तुगरुल गाजी का एक ड्रामा निकला टीवी पे, सारे पाकिस्तानी और अपने बच्चों को एर्तुगरुल गाजी बनाया, घोड़े पर प्लास्टिक की तलवारें लेके स्कूल में नाटक हो रहे हैं एर्तुगरुल गाजी।
हम्म।
इमरान खान तक ने बोल दिया कि इस्लाम का असली, अ, जो है हिस्ट्री यही है एर्तुगरुल गाजी। ये सारा का सारा पाकिस्तानी को क्या है कि इमीडिएट शुगर रश होता है ना किसी चीज में, यूफोरिया, कि हमने इंडिया को हरा दिया, हमने इंडिया को हरा दिया, हमने ये कर दिया, हमने ये कर दिया।
हम्म हम्म
यही शुगर रश देखने के लिए मिली जब इमरान खान ने पूरा लेक्चर दे दिया कौम के सामने कि अब तालिबान तो हैं, वो मुसलमान आ चुके हैं, कलमा पढ़ने वाले आ चुके हैं वापस काबुल में राज करने के लिए, फैज हमीद को भेज दिया, अब फैज हमीद का कोर्ट मार्शल हो गया।
हम्म। फैज हमीद को भेज दिया, कोर्ट मार्शल हो गया। अभी दर्जन भर से ज्यादा केस हुए हैं सर, कल ही की न्यूज है।
हाँ, तो ये फैज हमीद, अब फैज हमीद से जो हमें बोलते थे अभिनंदन को लेके, टी इज फैंटास्टिक, अब जरा हैशटैग चलाया जाए भैया,
Tea was fantastic.
Tea was fantastic. Kabul में भी भाई ने चाय पी थी, जरा एडिटर से बोली फोटोग्राफ, एडिटर फोटो लगाओ जरा। अब पूछा ये टी फैंटास्टिक कैसे है? हमारे तो देखो, हमारे फाइटर पायलट को तो दुश्मन ने पकड़ा, वो तो होता ही है जंग में, दुश्मन पकड़ के ले जाता है आपको।
हम्म हम्म
तुम्हारे आईएसआई चीफ को तो तुम्ही ने पकड़ लिया।
तुम्ही ने पकड़ लिया, वो गया था, मतलब वो तो एक अलग ही कहानी है सर।
ये सारे मीर जाफर हैं, मैं बता रहा हूं, सारे कौम के गद्दार हैं, मीर जाफर हैं, सबके सब पाकिस्तानी, 90% सब तो नहीं, 10% तो हर जगह अच्छे होते हैं, अच्छे होते हैं।
टेन परसेंट तो हमेशा अच्छे होते हैं सर, वो तो।
तो यही काम मीर जाफर वाला करा इसमें अर्दोगान ने। अर्दोगान ने थूक लगा के चिपका दिया, डाक का टिकट 5 रुपए का, जाओ ऐश करो।
अब यानी कि सर जुलानी बैठेगा सीरिया में, इजराइल में नेतन्याहू है या जो भी आएगा सर, माइंडसेट उसका वही होगा, वो नहीं बदलने वाला है इजराइल।
हम्म हम्म
क्योंकि जितना मैंने पढ़ा है, जितना मैंने समझा सर, आप की तो आप जानते भी हैं कई लोगों को, मुझे ऐसा लगता है कि इजराइल में वो सेक्युलरिज्म का कीड़ा किसी को काटा है ज्यादातर, वो एक आध परसेंट कुछ होंगे तो होंगे, या पॉइंट फाइव परसेंट।
देखो मैं अब आपको बताता हूं कि ये जो हम सेक्युलरिज्म समझते हैं ना, Israel is a secular country.
हम्म हम्म
20% Israel की पॉपुलेशन, 20% अरब मुस्लिम्स हैं वहां पे, ठीक है ना, इसराइल में।
अरब मुस्लिम सोली, हाँ
एंड उनको भी वही हकूक हैं, वो भी आर्मी में जाते हैं, वो भी हर जगह जाते हैं। इसराइल है।
नहीं नहीं नहीं, मैं एक सेक्युलरिज्म है जो सेक्युलर की बात कर रहा हूँ, हाँ सेक्युलर की मैं बात कर रहा हूँ जो, हाँ
आप सेक्युलर की बात करें, आप सेक्युलर की बात नहीं कर रहे, नहीं, ये सब, ये सब नहीं करते वो लोग। ये, ये कीड़े हिंदुस्तान के हैं।
हम्म
सेक्युलर का क्या मतलब है? Separation of church and state.
जी
जो ओरिजिनल यूरोपियन डेफिनेशन है ऑफ सेक्युलरिज्म, सेक्युलरिज्म की ये यूरोपियन डेफिनेशन है कि separation of church and state, यानी कि जो, जो बात लोग धर्म की करते हैं, जो धर्म वाले लोग हैं वो, आ, पॉलिटिक्स में नहीं घुसेंगे और पॉलिटिक्स वाले धर्म की बात नहीं करेंगे।
हम्म
मतलब बात करो, बात करने में कोई दिक्कत नहीं है, वो धर्म को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करेंगे, और जो धर्म वाले हैं वो पॉलिटिक्स को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करेंगे।
हम्म कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करें।
ये यूरोपियन फॉर्मूला था बहुत पहले का, कई सेंचुरीज पहले का, which was called secularism.
ओके, तो मैं मेरा मैं जो पूछ रहा था सर, इसराइल अपना एक है उधर, लेबनान में भी ट्रूस हो गया, हिजबुल्लाह को अभी भी ठोक रहा है इसराइल, स्ट्राइक्स कर रहा है। इधर जुलानी आ गया सीरिया में, वेस्ट बैंक गाजा को पूरा सफाचट कर दिया, यानी कि इसराइल को जो सेव करने वाला काम था वो इसराइल ने कर लिया अपना, या अमेरिका ने करवा दिया जो भी है।
हम्म हाँ, इजराइल देखो, इजराइल क्यों जगह ले रहा है?
हम्म
आज की तारीख में बड़े लोग कह रहे हैं कि सीरिया की जगह ले ली, सीरिया की, सीरिया का स्पेस ले लिया इजराइल ने, you know Syria के अंदर घुस गया और इजराइल ऑक्यूपायर, ऑक्यूपायर नहीं है भाई, ये 1967 में इजराइल ने लिया था। क्यों? क्योंकि सीरिया घुसा था इजराइल के अंदर।
हम्म
इजराइलियों को मारने के चक्कर में सीरिया ने अपने टैंक दौड़ा दिए। अब अगर तुम कब्जा करो तो ठीक है, दूसरा तुम्हें हराकर तुम्हारी जमीन पर कब्जा कर ले वो बुरा हो गया।
हम्म
तो ये पूरे ये मिडिल ईस्ट में विक्टिम कार्ड बहुत बड़ा कार्ड है यार।
एक दिमाग में सर बात आ रही है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, सीरिया, उससे पहले श्रीलंका भी था सर, अगला ईरान,
हम्म ईरान तो जाएगा हंड्रेड, अगला, अगला इराक।
अगला इराक, उसके बाद ईरान,
हाँ हाँ, सीरिया से बॉर्डर किसका लगता है हबीबी?
इराक से, सीरियन ईरान से,
इराक का। और इराक का बॉर्डर किससे लगता है हबीबी? और ईरान का बॉर्डर किससे लगता है हबीबी?
<clears throat> तान से, पाकिस्तान से।
पाकिस्तान से लगता है ना अभी भी। तो ये अभी भी बहुत यहाँ पे अभी खजूर खाने को मिलेंगे, रुक जाओ, 2025 में बहुत खजूर खाने को मिलेंगे आपको। ये सारा ग्रेट गेम चल रहा है और ये खड़का देंगे।
Great game of America.
Great game of America, American deep state, Israel, everybody. और इसमें सोच रहा है एर्दोगान कि सबको आपस में लड़ा के मुस्लिम उम्मा को चुम्मा मैं दे दूंगा। That is the game. वो ऑटोमन एम्पायर को रिसरेक्ट करने की बात कर रहा है, उसके दिमाग में यही है। और उसको पता है कि देखो, ना तुर्की के पास तेल, ना तुर्की के पास न्यूक्लियर वेपन्स, ना तुर्की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर, ना तुर्की की इकोनॉमी इतनी तगड़ी कि तुर्की बोले कि यहां 500 बिलियन दिए, 100 बिलियन दे, तुर्की के पास वो भी नहीं।
हम्म
और तेल के बारे में बात कर ही चुका हूं, ठीक है।
जी,
तुर्की हर समय इस चीज का फायदा उठाएगा कि it's a European country,
it's a member of EU.
गोरे हैं, यूरोपियन हैं, उस, उसी एंगल, क्योंकि कम से कम सब कॉन्टिनेंट में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये चूरन बिक जाता है। चाहे तुर्की को या एर्दोगान को बाकी यूरोपियन कंट्रीज बोझ समझें, ये क्या गधा है यार ये, क्योंकि वो असली गोरे हैं ना, वो इसको गधा समझते हैं, पर जो थोड़े से भूरे हैं वो इसको समझते हैं कि अरे यार हम तो ऐसे ही बनने को मांगता।
हम्म
ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मामला है प्रोड्यूसर, ये देख लेना कि ये अभी हो सकता है कि इजरायली फोर्सेस के साथ कल परसों क्लैश हो, नरसों क्लैश हो, कुछ ना कुछ तो होगा।
हम्म
लेकिन एक चीज का हर समय ध्यान रखना, वो 20-25 किलोमीटर है दमिश्क के दूर,
जी, अभी तक कुछ हुआ नहीं है।
अभी तक एक बंदे ने एक गोली नहीं चलाई इजरायलियों के अगेंस्ट, और अभी भी इजरायली उनके इर्द गिर्द बमबारी कर रहे हैं।
इर्द गिर्द उनके, उनकी बोट्स वोट्स सब कुछ वो कर रहे हैं, लेकिन किसी ने कुछ नहीं बोला। और इसराइल के खिलाफ बयान भी नहीं दिया, जुलानी ने भी बयान नहीं दिया। जो मस्जिद से उसने स्पीच दी थी after coming to power, he said we have to defeat Hezbollah.
hmm.
उसने हिजबुल्लाह के खिलाफ बोला, उसने इस्लामिक स्टेट के खिलाफ बोला। हिजबुल्लाह के खिलाफ कौन है अभी भी? इसराइल है। इस्लामिक स्टेट के खिलाफ कौन है अभी भी? अमेरिका है, है ना?
अमेरिका है।
और दोनों कर रहे हैं बमबारी।
और ये चुप। और सर एक चीज और है जो अगर आप मतलब कल मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था, उसमें मैंने देखा उन्होंने एक मैप लगाया था जो इन्होंने एसटीएस ने जो कब्जे में लिया या जो अल-, अलग-अलग ग्रुप्स ने लिया है, उसमें इन जगहों को अभी तक क्लेम नहीं किया इन्होंने जहां पे ये बमबारी हो रही है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
अभी उन जगहों को छोड़ा है कि पहले आप सपाट कर लो फिर हम आ जाएंगे।
हाँ। आराम से, घर की बात है अभी भी, घर की बात है। चलो अब उस पर टीसीडी हिंदी पे लगते हैं, ठीक है ना?
हाँ चलते हैं सर। जी सर, राम राम, नमस्कार।
चलो ओके भैया, राम राम, thank you.
हाँ जी, तो व्यूअर्स वीडियो हमने देखा, वीडियो था Israel Strike in Syria, Why is Jolani Silent, और वो क्यों साइलेंट है, एक पूरा विश्लेषण किया मेजर साहब ने। अफ़गानिस्तान की सूरत हाल भी डिस्कस करी गई कि अमेरिकन जो वहाँ पे हथियार छोड़ कर आए थे वो क्यों छोड़ कर आए, और यहाँ पे जो हथियारों पर अटैक करा है इसराइल ने, और जिस दिन, अ, कंट्रोल संभाला है अगले ही कुछ घंटों में, अ, इसराइल ने अटैक कर दिया सीरिया पर, दमिश्क में, और उसकी काफ़ी सारी जो इम्पोर्टेंट जगह थी उसको
जो दिफाई हथियारों की जगह थी,
हथियार जगह थी उनको तबाह और बर्बाद कर दिया। और उस पर देखिए, इस पर कोई बात नहीं करेगा जो मुस्लिम मुल्क, क्योंकि इतनी सोच ही नहीं है, क्योंकि इतनी सोच नहीं है। और हम एक वो जब तालिबान की हुकूमत आई थी यहाँ पे और अमेरिकन यहाँ भाग रहे थे और हमारे लोगों ने वहाँ पे वो चाय के कप पिए थे, देखें जी बड़ी ताकत है हमें और हमने बड़े, उस पर भी शादियाने बजाए थे। उसका आज भी नुकसान पाकिस्तान उठा रहा है। कहाँ पे? हमारे बॉर्डर एरिया पे। वही हथियार जो अमेरिकन वहाँ पे छोड़ कर गया, ये मेजर साहब की बात बिल्कुल सच है, आज वही पाकिस्तानियों पर वो हथियार इस्तेमाल हो रहे हैं।
वो इधर चल रहे हैं।
और वाकई में ये बात हकीकत है कि इतना असला छोड़कर जाने की तुक नहीं बनती थी, क्योंकि पाकिस्तान के जो, अ, आपने ले रखे थे, अ, सारा कुछ ही पाकिस्तान का, आपके फ़ज़ाइया भी, आपका ये भी, आप वो भी, बेस भी, रास्ते भी पाकिस्तान से, तो आप अपने पाकिस्तान के ही दोबारा उन चीज़ों को धीरे धीरे करके अपने देश में ले जा सकते थे।
बेस सारे इनके पास थे,
अपने ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स तक वहाँ पे छोड़ गए और
बल्कि हमारे पीआईए के जहाज़ों पे वो आए हैं तो वो हेलीकॉप्टरों पे भी तो यहाँ पे लैंड कर सकते थे।
आ, लैंड कर सकते थे। तो ये बड़ी, अ, अचंभे की बात है कि उन्होंने इतना असला क्यों वहाँ पे छोड़ा।
छोड़ा।
और ये बात अब जो असला इस्तेमाल कहाँ पे हो रहा है, पाकिस्तानियों पे हो रहा है। तो ये बात है कि यही चीज़ वो अमेरिकन चाहते थे कि यहाँ पे, ए, स्टेबिलिटी ना आए और ये आपस में लड़ते मरते रहें, और वही हम कर रहे हैं तकरीबन, और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। और दूसरी बात यह है कि दमिश्क में होने वाला जो काम है वहाँ किसी के पास असला जाए ना, इसलिए Israel's Strike कर रहा है। और इसराइल को क्योंकि ख़तरा है अपने इर्द गिर्द सबसे, क्योंकि वो एक छोटा देश है और छोटा देश होने की आबादी की वजह से वो हर तरफ से उसको दुश्मनों से घिरा हुआ है। वो धीरे धीरे करके सबका सफाया कर रहा है और जैसे ही ये दमिश्क का सफाया होगा अगला टारगेट सीधा ईरान ही बचता है। और मेरे मालूमात के हिसाब से, लेकिन देखें आगे क्या करता है इसराइल, उसकी क्या प्लानिंग है, वापस पलट के हिजबुल्लाह की तरफ जाता है लेबनान, या फिर यहीं से ही आगे बढ़ता है ईरान की तरफ,
बाकी सारे तो उसने ठोक दिए।
ईरान की तरफ नहीं जाएगा।
तो क्या होने वाला है आगे ये तो कोई पता नहीं। लेकिन ये जो जुलानी जिस पर शादियाने बजाए जा रहे हैं कि देखें जी मर्द मुजाहिद, एक लीडर, एक ऐसा, उसने शुक्राने के नफल पढ़ लिए जब वो आया।
इस्लाम की फतह,
अब शुक्राने के नफल वो क्यों नहीं पढ़ रहा जब इसराइल ने वहाँ पे स्ट्राइक किया है?
हमला कर दिया।
क्या इस बात पे वो शुक्राने के नफल पढ़ रहा है? क्या पावर उसको मिल गई है? तो ये एक कठपुतली है और पावर भी उसके हाथ में नहीं है।
बिल्कुल।
पावर और उसकी डोरें हमेशा ही कोई और ही लाएगा। लेकिन यहाँ पे लोग अपनी अंधी तकलीद, अंधी जहाद के वो लालच में और उस पर ही खुश हो गए। वो देखे जी
एक मुस्लिम ममालिक मुल्क तबाह हो रहा है।
देखे ना कि एक चीज़ ये भी है ना कि जब अफ़गानिस्तान से अमेरिकन जा रहे थे तो वो असला छोड़ गए वहाँ पे, और आपने हर चीज़ गाड़ियाँ वहाँ पे छोड़ी, उन्होंने हेलीकॉप्टर छोड़ी, पता नहीं क्या क्या चीज़ें वहाँ पे उन्होंने छोड़ी।
तबाह हो रहा है,
वो इसलिए छोड़ी थी कि उनको पता था कि हमने पाकिस्तान की एयर बेस दी थी।
सब कुछ ही छोड़ दिया है अपने, बस बंदे उन्होंने भगाए हैं वहाँ से,
हाँ, बाकी बंदे वहाँ से आर्मी उन्होंने अपनी निकाली है।
जैसे उन पर हमला हो रहा है पीछे से।
वो इसलिए कि उनको पता था कि जब हम स्टार्टिंग से यहाँ पे असला लेके आए थे तो हमने जो है वो एयर बेस इस्तेमाल की थी पाकिस्तान की। तो अफगानिस्तान जो है पाकिस्तान को दुश्मन समझेगा कि हमें मरवाने वाले जो हैं ये पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी गवर्नमेंट है, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने एयर बेस दी तो अमेरिका की फ़ौज हम या अफगानिस्तान के अंदर घुस सकी। तो अब जब <coughs> जा रहे हैं तो उनको पता था कि ये जो असला इन्होंने कहीं ना कहीं तो इस्तेमाल करना है, तो इनको जब ये पता है कि ये पाकिस्तान हमारा दुश्मन है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने जो है ये एयर बेस दी थी तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट पे हमने हमले करने, पाकिस्तान पे हमले करने, तो उसके लिए उनके पास असला नहीं था, इसलिए वो हर चीज़ वहाँ पे छोड़ के जो है वहाँ से अपनी जान बचा के भागे कि ये यहाँ पे जो है लड़ते मरते आपस में रहेंगे। ये जो हमने डॉलरों की बोरियाँ भर भर के जो यहाँ पे दी थी वो हम जो है अब ये इन्होंने कहीं ना कहीं तो खर्च करनी है, चलो यहाँ पे खर्च होंगी वो असला भी इन्हीं पे ही खर्च होगा, लेकिन वहाँ पे जो सीरिया में हो रहा है, वो दमिश्क में हो रहा है, वो ये हो रहा है कि भाई इनके पास जो असला है, जो इनके पास कीमती असासे हैं, पहले वो इनके जो है वो ज़ाया किए जाएं, उनके ऊपर हमला किया जाए, उनको मसमार किया जाए, ताकि दोबारा ये सर भी ना उठा सकें और ये जो है हमारे कहने पे हमारी कठपुतलियाँ बनते रहें। हम ही जब इनकी डोरें हिलाएं तो ये इनकी डोरें हिलें, वरना इनकी डोरें कोई और हिला ना सके।
बिल्कुल जी, देखिए एक तरफ हम शादियाने बजा रहे हैं, देखिए जी दमिश्क जो शाम जो है वो फ़तह हो गया, वो सारा कुछ हो गया, और दूसरी तरफ देखिए कि शाम का जो जितना भी दिफाई निज़ाम था वो तबाह कर दिया गया है और उस पर किसी ने कोई बयान भी नहीं दिया, कोई मजम्मती बयान भी नहीं आया कि देखिए जी हम तो आए थे तो यहाँ पे जो हमला हो गया, तो फिर हम आए इसलिए, हमें लाया इसलिए गया था कि हम हमला करेंगे, शाम का जो दिफाई निज़ाम है उसको तबाह करेंगे, क्योंकि ये हमारे रास्ते में रुकावट बन रहा था, तो उसको रुकावट को दूर करने के लिए हमने मुसलमान को ही मुसलमान पे लॉन्च किया है और इस पर हमें कोई कोई उंगली भी नहीं उठाएगा कि देखिए जी रफ़ा में, गाज़ा में, वो फलानी जगह पे इसराइल ने जुल्म कर दिया।
हाँ, ये नहीं पता कि किया किसने।
अब इसराइल का जुल्म जो है ना वो छुप गया है। क्यों? क्योंकि उसके आगे जो है ना वो जो मोहरे हैं वो मुसलमान हैं, मुसलमान हैं, और ये इसलिए ये जुल्म जुल्म
मुस्लिम है।
और यहाँ ये मामला शिया सुन्नी बन गया है, इसलिए दुनिया की नज़रों से ओझल हो चुका है।
नहीं है। हाँ ये ओझल हो गया है। और यही सारी चीज़ें देखिए। अब देखिए कि अमेरिकन वो अपनी पॉलिसियाँ खेलते हैं। देखिए उन्होंने टू ट्रिलियन जो है ना इस जंग में लगाए हैं, तो जाते हुए अगर वो अरबों डॉलर के हथियार वहाँ पे छोड़ कर गए हैं तो वो उन्होंने इसलिए नहीं छोड़े कि भाई ये इससे अपना दिफा करेंगे, वो इसलिए छोड़े हैं कि ये कौम कभी भी अपना दिफा नहीं करेगी, क्योंकि अगर इनके पास कोई चीज़ें मिल जाएँ, इनको मुफ्त में मिल जाए, इन्होंने कहीं ना कहीं इसको इस्तेमाल तो करनी है। या तो ये आपस में इस्तेमाल करेंगे, अफ़गानिस्तान में ये आपस में लड़ते मरते रहेंगे, नहीं तो फिर ये पाकिस्तान की तरफ तो जाएंगे जाएंगे, तो ये स्टेबिलिटी कभी भी नहीं आएगी। और यही उनकी पॉलिसी थी, तो यही उनके ऊपर वो सारी चीज़ें करके गए हैं। तो अरबों डॉलर उन्होंने ऐसे ही नहीं इन्वेस्ट किए
बिल्कुल जी, ऐसे ही है। और <clears throat> हमारे लोगों की सूरत हाल वो बड़ी एक मुझे मिसाल याद आई। हमारे एक उर्दू के टीचर हुआ करते थे, वो कहते थे कि हमारे लोगों की जो दुश्मनियाँ हैं, ये जो कितने वेले कितने निकम्मे हैं, जब इनके पास जब फलस फसल पकती है, जिसको हम गंदम बोलते हैं, कणक बोलते हैं, जब वो पक के आती है तो कहते हैं कि जी इतना बेच के फ़लाने का कर्ज़ा दे दो, इतने मन बेचो फ़लाने का दे दो, इतने अपने लिए स्टोर कर लो सार भाई के लिए। अब देखो बकाया कितने बच गए, <clears throat> अभी तो बड़ी सारी बची है, इसको बेचो, लो किसी का सर फाड़ो, लाओ थानेदार को दो इतने मन कणक उस पर लगा दो। यानी कि जो वाफर होता है वो हम सिर्फ आपस में लड़ाई झगड़ों में ही अपना गुजर बसर कर।
लड़ाई झगड़ों के लिए खर्च करते हैं।
तो अफगानिस्तान के पास तो बेशुमार असला आ गया, तो उसने और क्या करना था, उसने तो वो असला चलाना ही सीखा है और ज़िंदगी में करा कुछ नहीं।
असला चलाना कुछ नहीं है।
होप सो ये वीडियो अच्छा लगे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।